स्वागत है दोस्तों आपका इस YouTube channel में। इस वीडियो में हम जानेंगे सिर पर सवार होना Hindi muhavare का क्या मतलब होता है। इसका अर्थ होता है अत्यधिक हावी हो जाना। वाक्य में इस मुहावरे का प्रयोग करते हैं। उसका गुस्सा इस कदर सिर पर सवार हो गया कि वह किसी की बात सुनने को तैयार नहीं था। बच्चों की जिद सिर पर सवार हो गई, वे बिना चॉकलेट लिए माने ही नहीं। तो अगर कोई चीज़ किसी के ऊपर हावी हो जाती है, प्रभाव उसका चढ़ जाता है सर के ऊपर, तो इसका मतलब क्या है कि वो चीज़ उसके मानो सिर पर सवार हो गई। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.